दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है प्योरिटाइज network adapter को लेके। तो हम किस तरह अपने network adapters को प्योरिटाइज कर सकते हैं तो और अपने internet की स्पीड जो है उसको इन्हांस कर सकते हैं या इंक्रीज़ कर सकते हैं या स्पीड अप कर सकते हैं। तो सबसे पहले WiFi के बटन पर अप्लाई करेंगे। यहाँ पर हमने फाइंड करना है कि कौन-कौन से जो network adapter हमारे पास अवेलेबल हैं उनको हम सेट करना चाहते हैं या उसको प्रायोरिटाइज करना चाहते हैं। तो यहाँ पर Ethernet है और WiFi है और WiFi 2 है। मेरे पास यहाँ पर तीन है, तो आपके पास कम से कम तो दो होंगे यहाँ पर। तो इसके बाद हमने क्या करना है, विंडो प्लस आई के बटन पर अप्लाई करना है। तो कीबोर्ड से जैसे ही इसके ऊपर अप्लाई करेंगे तो ये बॉक्स हमारे पास कुछ इस तरह से अपीयर होगा सेटिंग का। तो यहाँ पर हमने network and internet इसके ऊपर अप्लाई करना है। इसका जो बॉक्स है कुछ इस तरह से इल्यूमिनेट होगा। यहाँ पर हम तमाम network adapters की जो स्टेटस है उसको चेक कर सकते हैं बहुत ही आसानी के साथ। Ethernet है, WiFi है और WiFi 2 है। इसको हमने क्या करना है, प्रायोरिटाइज करना है, यानी कि इनमें से एक हमने यूज़ करना है जो हमारा बेहतर वर्क करता है WiFi. तो इसको हमने क्या करना है, Ethernet या WiFi पर लेफ्ट साइड पर अप्लाई करना है। तो WiFi पर क्लिक करेंगे तो जैसे ही इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो राइट साइड पर हमने सेलेक्ट करना है चेंज network adapter या चेंज अडाप्टर ऑप्शन। इसके ऊपर जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो इसका जो बॉक्स है कुछ इस तरह से हमारे पास इल्यूमिनेट होगा। तो network connection के बॉक्स में हमने क्या करना है, Ethernet है, WiFi है और WiFi 2 है। ये बेसिकली हमारे पास network कनेक्शन है या network adapters हैं। इनमें से हमने एक सिलेक्ट करना है जिसमें हमने ऑप्टिमाइजेशन करनी है या सेटिंग करनी है। तो सबसे पहले हम WiFi 2, हमने WiFi 2 को सेट करना है क्योंकि मेरा जो WiFi है WiFi 2 है, मैं इसको यूज़ करना चाहता हूँ। इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे। जैसे ही इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे प्रॉपर्टीज़ में आएंगे तो इसका जो बॉक्स है कुछ इस तरह से हमारे पास इल्यूमिनेट होगा, यानी कि WiFi 2 की प्रॉपर्टीज़ में आ गए हम। इसके यहाँ पर आने के बाद हमने क्या करना है, बॉटम में फाइंड करना है internet protocol version 4। तो इसको सिलेक्ट करने के बाद प्रॉपर्टीज़ में आना है। सिंपल सा काम है, internet protocol version का बॉक्स है ये। यहाँ पर एडवांस के टैब पर अप्लाई करना है। सिंपल सी सेटिंग है जो यहाँ पर हमने करनी है। इस, इस चेक को हमने अनचेक करना है, यानी कि ऑटोमेटिक मैट्रिक को। तो इंटरफेस मैट्रिक में हमने टाइप करना है 5। तो जैसे ही 5 टाइप करेंगे तो हमारा, हमारी जितनी भी सेटिंग है वो हो चुकी है। इसके बाद सिंपल ओके करना है। ओके करने के बाद हमने फिर ओके करना है, यानी कि इन तमाम बॉक्स को हमने ओके करते जाना है, क्लोज करना है और यहाँ पर तमाम जितने भी बॉक्स हैं उनको क्लोज कर देना है। इजी सी सेटिंग है, ये सेटिंग हो चुकी है और प्रायोरिटाइजेशन हो चुकी है। इसके बाद हमने स्टार्ट के बटन पर अप्लाई करना है। जैसे ही स्टार्ट के बटन पर अप्लाई करेंगे, यहाँ पर हमने कमांड प्रॉम्प्ट एडमिनिस्ट्रेटिव को ओपन करना है। तो ये ब्लैक सी विंडो हमारे पास कुछ इस तरह से अपीयर होगी। यहाँ पर हमने क्या करना है, एक कमांड सिंपल सी कमांड टाइप करनी है, तो हमारे internet की जो स्पीड है वो काफ़ी इससे बेहतर होने वाली है। सिंपल सा काम है, net S H winsock reset type करना है, इंटर करना है और अपने network adapter यानी कि WiFi 2 को रीसेट कर देना है, जिससे क्या होगा, हमारे internet की जो स्पीड है वो काफ़ी फास्ट होने वाली है, ये बेहतर होने वाली है। इसके बाद स्टार्ट के बटन पर आना है, पावर में आना है, रीस्टार्ट करना है अपने PC को।